आपने बहुत से लोगों को ये कहते सुना होगा कि उन्होंने एक दिन भी किताब खोलकर नहीं देखी है और परीक्षा के अंदर केवल तुक्का मारकर ही पास हो गए। तो दोस्तों, आपको उसके वहम में नहीं आना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि उसने कुछ तो पढ़ा हो और आपके सामने उसने झूठ बोल दिया हो। आप उसे सच समझकर फॉलो बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुक्का लगाने के कुछ तरीकों के बारे में। परीक्षा में तुक्का कैसे लगाएं, तुक्का मारने की सबसे अच्छी ट्रिक क्या होती है और तुक्का आपको कैसे लगाना चाहिए, ये सारी बातें दोस्तों हम आज आपको बताएंगे हमारे इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, तुक्का हमारी प्राथमिकता नहीं है, हमारा एक प्राइमरी गोल नहीं है, क्योंकि ये दोस्तों हमें तब ज़रूरी हो जाता है जब हम अपने नॉलेज के अकॉर्डिंग सभी क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर चुके होते हैं और जिन क्वेश्चन के बारे में दोस्तों हम नहीं जानते हैं और एक्स्ट्रा मार्क्स को दोस्तों हम प्राप्त करना चाहते हैं या ऑब्टेन करना चाहते हैं, तो वहाँ पर दोस्तों हमें ज़रूरत होती है कि हम हम प्रश्नों के सही उत्तर का चुनाव करें। इसके लिए दोस्तों वहाँ पर तुक्का लगाना हमें ज़रूरी हो जाता है। इसीलिए दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही ट्रिक्स के बारे में जो कि आपको यूज़फुल हो सकते हैं अगर आप किसी प्रश्न का उत्तर नहीं जानते हैं और उस प्रश्न के लिए दोस्तों आप मार्क्स प्राप्त करना चाहते हैं। दोस्तों स्टूडेंट्स कई तरह के होते हैं। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो सबको पढ़े हुए दिख जाते हैं, सबको पता चल जाता है कि वो पढ़ाई करते हैं, जबकि कुछ ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करते हैं या जिनके लिए पढ़ाई एक मजबूरी के समान होता है। उन्हें देखने वाले और स्टूडेंट को यही लगता है कि ये तो पक्का फेल हो जाएंगे, लेकिन वैसा कुछ होता नहीं है। इसके अलावा दोस्तों कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कोर्स की किताबों को पढ़े बिना पास हो जाते हैं। तो दोस्तों इसकी वजह उनका नॉलेज होता है। उन्हें कोर्स की चीज़ों के बारे में पहले से ही बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है। एग्जाम्पल के लिए एक बच्चे के घर में कंप्यूटर और वो उसे चलाना जानता है तो उसे बेसिक नॉलेज तो हो ही जाती है। वो बिना पढ़े भी दोस्तों उस कंप्यूटर के एग्ज़ाम को पास कर लेता है, क्योंकि उसे पता होता है कि किस फंक्शन का यूज़ कहाँ पर किया जाता है। तुक्का मारने की जो ट्रिक होती है दोस्तों वो उन्हीं स्टूडेंट के काम में आती है जिन्हें कुछ भी नहीं पता होता है, जिन्होंने कुछ भी पढ़ाई नहीं कर रखी होती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि आखिर अगर आपको तुक्का लगाना है तो तुक्का आप कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों आजकल जो एग्ज़ाम होते हैं वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, यानी कि एमसीक्यू पैटर्न पर बेस्ड होते हैं, जिसमें आपको चार ऑप्शन दिए होते हैं और आपको एक सही ऑप्शन का चुनाव करना होता है। इस तरह से दोस्तों चार ऑप्शन में से एक सही आंसर आपको चूज़ करना होता है। ज़्यादातर मामलों में दोस्तों जब आपने पढ़ाई कर रखी होती है तो आप अपने 60 टू 70% क्वेश्चन को दोस्तों करेक्ट आप कर देते हैं। ज़रूरत दोस्तों हमें पड़ती है उन 30 या 40% क्वेश्चन के लिए जो हमें नहीं आते हैं या जिनके बारे में हमें आइडिया नहीं होता है, तो वहाँ पर दोस्तों हमें फिर तुक्का लगाने की ज़रूरत पड़ जाती है। लेकिन तुक्का लगाना भी दोस्तों एक साइंस होता है जिसमें कहीं ना कहीं साइंस का एक बड़ा रोल रहता है। अगर दोस्तों हम उस साइंस को समझ लेते हैं तो हमारे लिए तुक्का लगाना आसान हो जाता है। तो ऐसी दोस्तों कुछ ट्रिक्स के बारे में हम बात करने वाले हैं, तो देर ना करते हुए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं क्या है वो ट्रिक्स। दोस्तों सबसे पहले आपको अपनाना है एलिमिनेशन टेक्निक।
एलिमिनेशन टेक्निक क्या होता है दोस्तों, आपको चार ऑप्शन दिए होते हैं। मान लीजिए आपने क्वेश्चन को पढ़ रखा है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया है क्वेश्चन के बारे में, लेकिन आपको नहीं पता करेक्ट आंसर क्या है। तो आपको पहले दोस्तों क्वेश्चन को पढ़ के ऐसे दो ऑप्शन को या ऐसा एक ऑप्शन को दोस्तों एलिमिनेट कर देना जो आपको लगता है ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ये आंसर हो ही नहीं सकता है। अगर आपको दो ऑप्शन ऐसे पता है तो और भी अच्छा है दोस्तों, क्योंकि अगर दो ऑप्शन है तो आपके पास फिर दो ऑप्शन बचेंगे जिनमें से आपको एक सही ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। अब मान लीजिए ए बी सी डी चार ऑप्शन है जिसमें से ए और सी ऑप्शन नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको देखना है बी और डी में से कौन सा आंसर सही है। अब यहाँ पर दो तरीके से आप आंसर को गैस कर सकते हैं। एक ये कि आप अपने खुद से पूछें कि कौन सा आंसर सही है और आपको अंदर से लगता है कि बी सही होना चाहिए, लेकिन कई बार ऐसा होता है दोस्तों जो हमें लगता है कि सही आंसर है वही आंसर गलत निकलता है, तो ऐसे में आप डी लगा सकते हैं। लेकिन एक पैटर्न और भी होता है दोस्तों, वो ये होता है कि आप अपने पिछले लगाए हुए क्वेश्चंस को देखें कि पिछले क्वेश्चंस किस सीरीज़ पर चलते आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए पहले ऑप्शन में आपने लगाया था बी, दूसरे में आपने लगाया सी, तीसरे में लगाया डी। इस तरीके से दोस्तों आपको देखना है कि अगर आपका क्वेश्चन नंबर मान लीजिए फाइव है तो फाइव पे दोस्तों आपको कौन सा कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहिए। तो मान लीजिए अगर आपने चार नंबर पर लगाया था ऑप्शन सी, तो दोस्तों आपको पाँच नंबर पर लगाना चाहिए ऑप्शन बी। तो इस तरह से दोस्तों एक साइंस को आप फॉलो कर सकते हैं, इस तरह से आप एक सही आंसर को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो एलिमिनेशन दोस्तों बहुत ज़रूरी होता है उन क्वेश्चन में जहां पर आपको क्वेश्चन के बारे में थोड़ा बहुत भी आइडिया होता है लेकिन करेक्ट आंसर आपको नहीं पता होता है। दोस्तों कुछ और टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, यहाँ पर मैच करने को बोला जाता है, यानी कि दो कॉलम आपको मिल जाते हैं, फिर आपको मैच करना होता है सही आंसर को। तो इसमें क्या करना होता है दोस्तों, इसमें आपको सबसे पहले अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए पांच आपको कॉलम दे रखे हैं दोनों साइड पर ए और बी। अब उसमें पांचों के पांचों आपको मैच करने हैं सही आंसर। तो आप ऐसा ऑप्शन देखिए जो आपको लगता है कि हाँ ये मुझे पता है। मान लीजिए पाँच में से एक ऑप्शन आपको आता है, चार नहीं आते हैं, तीन नहीं आते हैं। तो जब दोस्तों आप एक भी आंसर लगा लेते हैं तो कहीं ना कहीं एक आगे का रास्ता बनता चला जाता है आपके लिए, जो कहीं ना कहीं आपको बता देता है कि अच्छा पहला ये है तो दूसरा ये होना चाहिए। तो इस तरह से दोस्तों जब आप लगाते हैं तो इस तरह के क्वेश्चन करना आपके लिए ईजी हो जाता है। लेकिन शुरुआत आपको ये देखना है कि आपको कौन सा आंसर आता है। अगर आप एक भी मैच कर लेते हैं तो दूसरा मैच करना आपके लिए ईजी हो जाता है, दूसरा मैच कर लेते हैं तो तीसरा निकालना ईजी हो जाता है, और लास्ट में दोस्तों अगर एक ऑप्शन बचता है तो आपको पता होता है कि यही ऑप्शन सही ऑप्शन है। कुछ और तरह के क्वेश्चन भी दोस्तों पूछे जाते हैं, जैसे कि एक स्टेटमेंट दोस्तों आपको दे दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है कि विच स्टेटमेंट इज़ इनकरेक्ट, यानी कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है।
तो आपको एक गलत स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना होता है एक आंसर के तौर पे, यानी कि ये जो स्टेटमेंट है ये स्टेटमेंट गलत है और ये स्टेटमेंट सही नहीं है। अब मान लीजिए वहाँ पर चार स्टेटमेंट आपको दे दिए, आपसे पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट गलत है। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन का आंसर करना बहुत ईजी होता है। मान लीजिए एक स्टेटमेंट है आपके पास, मान लीजिए चार स्टेटमेंट हैं, अब उसमें से आपको गलत डिसाइड करना है, तो वहाँ पर दोस्तों आपको रीज़न देना होता है, कारण बताना होता है कि वो गलत क्यों है। आराम से दोस्तों आप उस स्टेटमेंट को पढ़िए और देखिए कि उसमें गलत क्या है, वो स्टेटमेंट गलत क्यों है। अगर आप ये पता लगा लेते हैं कि वो स्टेटमेंट गलत क्यों है तो दोस्तों आपके लिए फिर आंसर करना आसान हो जाता है। अगर दोस्तों आपका क्वेश्चन इंग्लिश और किसी और लैंग्वेज में भी हो तो दोनों लैंग्वेज में दोस्तों आप उस क्वेश्चन को पढ़िए। कई बार ऐसा भी होता है कि हमें एक लैंग्वेज में क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, लेकिन दूसरी लैंग्वेज में जब हम पढ़ते हैं तो क्वेश्चन हमें समझ में आ जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आपको स्टेटमेंट को पढ़ना है और फिर आपको एक गलत स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना है। इसमें दोस्तों आप एक और भी काम कर सकते हैं, जैसे कि आप because add करके देख सकते हैं। अब मान लीजिए आपसे कुछ कारण पूछा गया है क्वेश्चन में कि ऐसा क्यों होता है, तो ऐसा क्यों होता है, तो उसके आगे दोस्तों आप because लगा के स्टेटमेंट को फिर आगे पढ़ सकते हैं, because this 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 happen. तो अगर वहाँ पर आपको लगता है कि हाँ because के आगे ये स्टेटमेंट करेक्ट बैठता है, तो उस तरह से फिर आप उस स्टेटमेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों कुछ और पैटर्न हम आपको बताते हैं कि कैसे आप गैस कर सकते हैं, कैसे आप सिलेक्शन कर सकते हैं सही आंसर का। तो यहाँ पर दोस्तों कई सारे पैटर्न होते हैं, कई सारे तरीके होते हैं तुक्का लगाने के। जैसे कि मान लीजिए दोस्तों आपने exam में 60 क्वेश्चन सही कर लिए हैं, 100 क्वेश्चन आपको करने हैं कंप्लीट। अब 60 में दोस्तों आपको ये देखना है कि आपने जो आंसर किए हैं उनका आंसर का पैटर्न क्या है। फॉर एग्जांपल दोस्तों आपको देखना है कि आपके जो आंसर हैं वो किस सीरीज़ में चल रहे हैं, जैसे कि A B C, D D, C B A B C, C C D, C D C. तो इस तरह से दोस्तों आपको अपने आंसर का पैटर्न देखना है और ये देखना है कि कौन सा लेटर कितनी बार रिपीट हो रहा है। अब आप ये देखें दोस्तों कि आपके जो पहले सही 10 क्वेश्चन हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा सही ऑप्शन कौन सा रिपीट हुआ है। मान लीजिए दोस्तों आपका ए जो है वो 10 में से 5 बार रिपीट हुआ, बी आपका 3 बार रिपीट हुआ। तो नीचे के दोस्तों जो 10 क्वेश्चन हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि उस हिसाब से आपका जो सबसे कम ऑप्शन रिपीट हुआ है वो अगले 10 क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा रिपीट हो। यहाँ पर दोस्तों आंखें बंद करके आंसर आपको नहीं करना है, ये एनालिसिस दोस्तों आपको करना होगा ड्यूरिंग the exam, exam के बीच में ये एनालिसिस आपको करना होगा। तो इस तरह से दोस्तों अपने exam में क्वेश्चंस को टिक कर सकते हैं। हर आंसर का प्रतिशत लगभग बराबर होता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए किसी exam में 100 क्वेश्चन आते हैं तो ए ऑप्शन जो है वो twenty twenty five times repeat होता है, B option 25, C option 25 और डी ऑप्शन भी 25 टाइम्स रिपीट होता है। अगर आप सही आंसर का प्रतिशत देखें तो दोस्तों ये एक ऑलमोस्ट बराबर है।
तो आप ये मानकर चलिए कि एक exam में 25 प्रश्न का आंसर ए ही होता है और वहीं 25 का दोस्तों बी होता है। इस हिसाब से अब आपने जो भी प्रश्न किए हैं उनमें आपको ये देखना होगा सबसे कम प्रतिशत किस चीज़ का आ रहा है। बस बचे हुए प्रश्नों को दोस्तों आपको उसी के आधार पर लगाना है। जैसे मान लीजिए सी के पास केवल 10 ही प्रश्न हैं और ए के आपके 30 प्रश्न आ चुके हैं और बी के आपके 20 हो चुके हैं। उस हिसाब से दोस्तों आप ये आसानी से तय कर सकते हैं कि आपको सी ऑप्शन को ज़्यादा सेलेक्ट करना है, क्योंकि ए और बी ऑलरेडी आप अच्छा खासा लगा चुके हैं। दूसरा पैटर्न होता है दोस्तों कर्व ट्रिक को अपनाना। कर्व ट्रिक में क्या होता है दोस्तों, आपको अपनी ओ एम आर शीट को देखना होता है कि आपके जो आंसर का कर्व है वो किस तरह से चल रहा है। जैसे दोस्तों शीट में आप देख सकते हैं ए डी ए डी और उसके बाद फिर आपका सी आंसर सही हो गया। मतलब अगर आप 50 आंसर एक साथ करेंगे तो आप ओ एम आर शीट के अंदर आपके सही आंसर का दोस्तों एक कर्व बन जाएगा और उससे आपको पता चलेगा कि कर्व किस तरीके से चल रहा है। उस कर्व को आगे बढ़ाते जाना है दोस्तों आपको और उसको फॉलो करते रहना है। उससे भी दोस्तों आपको टिक मारना और तुक्का लगाना आसान हो जाएगा कि सही आंसर आपके लिए कौन सा है। मेथड है दोस्तों तुक्का लगाने का वो है पिछले पाँच साल के या पिछले दस साल के सॉल्व पेपर को इकट्ठा कर लेना। दोस्तों हर एक आंसर शीट पर आपको एक कर्व बनाना है, उसके बाद आपको ये देखना है कि आंसर शीट के कर्व के अंदर कुछ ना कुछ सेम नज़र आपको ज़रूर आएगा। आप उन सभी चीज़ों को नोटिस कर लीजिए, गहराई से याद कर लीजिए और समझ लीजिए, क्योंकि जो सिमिलैरिटीज़ मिलेंगी दोस्तों वो इस पेपर में भी आपको देखने को मिल सकती हैं। उसके आधार पर भी दोस्तों आपको आंसर करना बहुत ही आसान हो जाएगा। एक और रिसर्च विधि की दोस्तों हम बात करें तो वो है पिछले दस साल के दोस्तों आपको सॉल्व पेपर ले लेने हैं। अगर दस साल के नहीं मिल रहे हैं तो पाँच साल के दोस्तों आप ले सकते हैं। उसके बाद आपको उन पर रिसर्च करना है। आपको चेक करना है दोस्तों कि आंसर शीट में ए का जो प्रतिशत है वो कितना है, यानी ए जो आंसर है वो कितनी बार आया है। इसके बाद दोस्तों आपको आंसर शीट के अंदर ये देखना है कि ऐसे कितने क्वेश्चन आए पहले साल के पेपर में जिसमें ए सही आंसर था। मान लीजिए ए दोस्तों यहाँ पर 35 आया, उसके बाद दूसरे साल के पेपर के अंदर ए टू जो है वो आया 40, अगले साल में आया दोस्तों 30 टाइम्स, अगले बार में आया 25 टाइम्स और अगली बार में आया 27 टाइम्स। यानी पाँच साल में दोस्तों इस तरह से ए जो है वो इतनी बार रिपीट हुआ आंसर के तौर पर। इन सबको देखकर आपको आसानी से दोस्तों ये आइडिया लग जाएगा कि परीक्षा के अंदर ऐसे अधिक से अधिक 40 प्रश्न आएंगे जिनका ए सही आंसर होगा और कम से कम 25 प्रश्न ऐसे आएंगे जिनका ए सही आंसर होगा। इसी तरीके से दोस्तों आपको ए, बी और सी, डी को भी प्रतिशत निकाल लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि कौन सा आंसर कितनी बार रिपीट होने की पॉसिबिलिटी रहती है। कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि किसी एक ऑप्शन को पूरा हम कर पाते हैं। जैसे मान लीजिए आपने ए कोटा को दोस्तों पूरा कर लिया है तो आपके पास तीन ऑप्शन बच गए हैं। ऐसे में दोस्तों आपको एक ऑप्शन को रिजेक्ट कर देना है, मतलब आपको एक प्रश्न को पढ़ना है और तीन ऑप्शन के अंदर में से एक ऑप्शन को रिजेक्ट करना है जिसकी संभावना कम से कम हो। मान लीजिए ए को आप ऑलरेडी चालीस बार लगा चुके हैं तो ऐसे में दोस्तों ए ऑप्शन को आपको फिर वहाँ से रिजेक्ट कर देना है। आपको बी, सी और डी में से दोस्तों ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। तुक्का लगाने से पहले ये इंश्योर ज़रूर करें कि आपके exam में Negative Marking है या नहीं है। अगर Negative Marking है तो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है और जो भी मार्क्स आपने ऑब्टेन किए हैं वो आपके फिर Negative Marking में जा सकते हैं। लेकिन अगर Negative Marking नहीं है तो फिर आप बेझिझक होकर दोस्तों आप तुक्का लगा सकते हैं और जितने भी क्वेश्चन हैं उन सबको आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। दोस्तों अंत में यही कहना चाहेंगे, देखिए किसी भी परीक्षा को पास करने के लिए दोस्तों तुक्का कोई तरीका नहीं होता है। हमें पढ़ाई करनी होती है, हमें मेहनत करनी होती है, हमें प्रिपेयर करना होता है। तुक्का दोस्तों वहाँ पर अप्लाई किया जाता है जब आपको लगता है कि आप ऑलरेडी वो सारे क्वेश्चंस अटैम्प्ट कर चुके हैं जिनके बारे में आपको जानकारी थी, आपने पढ़ा था, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आपको कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दे सकते हैं, आपको एक अच्छी पोजीशन दे सकते हैं, रैंक दे सकते हैं, वहाँ पर दोस्तों फिर आपको इसको अटैम्प्ट करना चाहिए, यानी कि आपको तुक्का लगाना चाहिए। तो दोस्तों एक छोटा सा वीडियो था जो मैं आपके लिए लेकर आया कि किस तरह से आपको तुक्का लगाना है exam के अंदर और क्या तरीके होते हैं तुक्का लगाने के। तो आशा करते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपको। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें वीडियो को। साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और जुड़ें हमारे चैनल के साथ। वीडियो में आप अंत तक बने रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।